आपके साथ आई रुख करते हैं आज के मुझ के खबर हो क्यों ट्रक से कुचल कर साइकल सवार की मौत कजबे में दुर घटनाओं से हो रही मोतों का सिलसिला थम नहीं रहा लहुरा गाउं के समीब ट्रक दुर घटना में दो युवकों की दर्दनाक मौत को लोग भूले भी नहीं थे कि कजबे में मंगलवार को एक साइकल सवार युवक की ट्रक से कुचल कर दर्दनाक मौत हो गई सुचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोश्माटम के लिए भेज दिया है ट्रक ब्राइवर को पुलिस ने गिरपतार कर लिया है घटना कुले कर परिवार में कोहरा मचा है कजबा से गुजरे बांदा राजापुर स्टेट हाईवे पर बढ़ी ट्रकों की आवाजाही से दुरघटनाओं का सिलसिला दिनों दिन बढ़ता जा रहा है यह सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा गत सोंबार को लोहरा गाउं के समीब पहुचा हुआ निवासी दो मोटर साइकल सवार युवकों को ट्रक ने कुचल कर मौत के घाट उतार दिया था वही मंगलवार को कजबा निवासी 28 वर्षिय युवक जगदीश पुत्र श्रीपाल खेंगर को दोपहर तीन बजे बांदा की ओर से आ रहे ट्रक ने कुचल दिया जिससे घटना इस्थल पर ही उसकी मौत हो गई मौत की मा शकुंतला देवी ने बताया कि मेरा लड़का जगदीश साइकल लेकर पेट्रोल पंप के समीप लगी आरा मशीन से लकडी लेने जा रहा था जैसे ही जगदीश विजय सिंग के मकान के समीप से साइकल से गुजर रहा था बादा की ओर से आ रहे ओवरलोड ट्रक ने सामने से टकर मार कर कुचल दिया जिससे घटना इस्थल पर ही मौत हो गई मृतक की मा शकुंतला देवी की सुचना पर थाना पुलिस ने ट्रक ड्राइवर मुस्तकीम पुत्र सलीन रीवासी अकबर जनपत कानपूर देहात को गिरब पतार कर लिया है रिदा विदारक घटना से घटना जगदीश के परिवार में कोहराम मचा है मा शकुंतला देवी का रो रो कर बुरा हाल है परिजानों ने बता कि जगदीश की शादी नहीं हुई थी और दो भाईयों में सबसे बड़ा था पुलिस ने शब को कबजे मिले कर पोश्माटम के लिए बांदा भेज दिया है बांदा से पुरुशोतम कुमार बुंदेला की रिपोर्ट साल से कम नहीं बावी तुमाइफ पिता जिक ना थे का ना थेपा जिका ना थे ओता अर्माटा जिका सुंगंतला सुंगंतला जी